नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त poonam और एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका अपने चैनल में। उनहत्तर हजार shikshak Bharti साथ ही साथ एलटी ग्रेड shikshak Bharti की जो आज की सभी बड़ी खबरों को लेकर। दोस्तों, एलटी ग्रेड के जो अभ्यर्थी हैं, कहा जा रहा है कि अब उनका ऑनलाइन जो है वो नियुक्ति पत्र जारी होगा। लोक सेवा आयोग की एलटी ग्रेड shikshak Bharti के तेरह विषयों में सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए विद्यालयों का आवंटन ऑनलाइन किया जाएगा। इसके लिए सभी अभ्यर्थियों को पांच-पांच स्कूल जो हैं उनका विकल्प दिया जाएगा भरने के लिए और फिर मेरिट के मुताबिक जो है विद्यालय आवंटित कर नियुक्ति पत्र जो है वो जारी किए जाएंगे। पहले जो है वो अभिलेखों की जांच की जा की बात कही जा रही थी कि पहले सभी अभिलेखों को जांच किया जाएगा, उसके बाद जो है वो नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। तो ये प्रक्रिया अभी भी होगी। अभ्यर्थियों के पांच सदस्यीय प्रतिमंडल ने सोमवार को एलटी समर्थन मोर्चा के संयोजक विक्की खान के नेतृत्व में अपर शिक्षा निदेशक के राज्य की अंजना गोयल से मुलाकात की और एक घंटे जो है लगभग इनकी वार्ता जो है वो हुई। उन्होंने कहा है कि अभिलेखों का सत्यापन तेजी से कराया जा रहा है ताकि इसके पूरा होते ही जल्द से जल्द जो है वो नियुक्ति प्रक्रिया जो है वो पूर्ण की जा सके। साथ ही साथ दोस्तों, इस मीटिंग में एक चीज और क्लियर की गई है कि जो मूल नाम है उससे पूर्व जो हम लोग प्रीफिक्स यूज करते हैं जैसे कि कुमारी, उसको सुधारने की आवश्यकता नहीं होगी। किसी भी प्रतियोगी छात्र का नाम, जो नाम हाई स्कूल के प्रमाण पत्रों में है वही नाम आगे के समस्त प्रमाण पत्रों में होना आवश्यक है। अगर इंटर, स्नातक, शिक्षक स्नातक में नाम में त्रुटि है तो निर्धारित समय सीमा के अंदर उसे पूर्व सुधार करवाने की आवश्यकता होगी। इसके लिए प्रशासन द्वारा निर्धारित पंद्रह दिनों की समय सीमा को आवश्यकता पड़ने पर और भी अधिक बढ़ाया जा सकता है। प्रतिनिधि मंडल जो है विनोद यादव, यतेश शुक्ला, प्रदीप शुक्ला, मुकेश सिंह आदि जो हैं ये सब लोग इसमें शामिल रहे और ये बात कही जा रही है कहीं ना कहीं कि अब बहुत जल्दी एलटी ग्रेड प्रक्रिया के जो लोग थे, जो अभ्यर्थी इसका लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, उन सभी को अब नियुक्ति पत्र मिल जाएगा। और उनहत्तर हजार shikshak Bharti से पहले ही बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो परेशान हैं और अगर एलटी ग्रेड में उनका सिलेक्शन हो जाता है तो ये उनके लिए एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज होगी। साथ ही साथ दोस्तों, आज की दूसरी सबसे बड़ी न्यूज जो आ रही है, यूपी में शिक्षा मित्रों की भर्ती के मामले में एक बड़ा फैसला आया है। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को निर्देश दिया है कि योग्य शिक्षा मित्रों की भर्ती प्रक्रिया छह महीने में पूरी की जाए। कोर्ट ने यह आदेश शिक्षा मित्रों की अर्जियों पर दिया है। उनका आरोप है कि भर्ती नहीं किया जा रहा है, उन्हें देर की जा रही है भर्ती करने में। पीठ ने राज्य सरकार को छह हफ्तों में भर्ती प्रक्रिया को पूरा करने के निर्देश दिए हैं और कहा है सुप्रीम कोर्ट ने कि चार साल का अनुभव इन शिक्षा मित्रों को है, इसके लिए इन्हें एक परसेंट का वेटेज देकर विचार करने का सुझाव भी दिया गया है। दुरुस्त बीटीसी शिक्षा मित्र संघ के अध्यक्ष जो अनिल यादव हैं, उनका कहना है कि कोर्ट ने शिक्षा मित्रों को पूरी उम्मीद थी कि उनके पक्ष में आदेश आएगा, परंतु ऐसा नहीं हुआ। संघ यूपी सरकार से मिलकर शिक्षा मित्रों के भविष्य सुरक्षित करने का आग्रह करेगा। साथ ही साथ दोस्तों, आपको ये भी बता देते हैं कि शिक्षा मित्र बहुत लंबे समय से इस चीज को लेकर आंदोलन जो है वो कर रहे हैं। और अभी भी कहीं ना कहीं थर्टी सेवन थाउजेंड के करीब जो सीटें हैं सुप्रीम कोर्ट ने वो शिक्षा मित्रों के लिए रिजर्व कर दी हैं। बट जब पूरी ही भर्ती प्रक्रिया पे स्टे लगा हुआ है तो इंडिविजुअली इनको किस तरीके से कराया जा सकता है? सरकार चाहती है कि सभी जो उनहत्तर हजार पद हैं उन पर भर्ती प्रक्रिया जो है वो पूर्ण की जाए। सरकार ने शिक्षा मित्रों की तमाम मांगे जो है उन्हें सुना जरूर है, बट जो सबके पक्षधर निर्णय होगा वही निर्णय जो है वो लिया जाएगा। और जो शिक्षा मित्र हैं साथ ही साथ अपनी सीएल जो इन्हें बारह सीएल मिलती है कैजुअल लीव, उन्हें बढ़ाकर चौदह सीएल की मांग भी जो है वो डिपार्टमेंट से कर रहे हैं। और साथ ही साथ दोस्तों जो भर्ती अनियमितताओं को देखते हुए एसटीएफ की कार्रवाई चल रही है और बहुत अच्छे लेवल पे ये मुहिम चली हुई है, धरपकड़ हो रही है। बहुत सारे ऐसे फर्जी अभ्यर्थी हैं जिनका भांडाफोड़ हो रहा है और ऐसे बहुत सारे लोग भी कल्पित सामने आ रहे हैं जो ऑलरेडी भर्ती में हैं, जो सैलरी उठा रहे हैं डिपार्टमेंट से, अब उन्हें भी पकड़ा जा रहा है। तो गवर्नमेंट जो है बिल्कुल इस चीज पर सुचारू रूप से जो अभियान है वो शुरू हो चुका है, ऐसे लोगों की अब खैर नहीं। साथ ही साथ दोस्तों बहुत सारे कमेंट्स मुझे इस चीज को देखने के लिए मिल रहे हैं टेलीग्राम चैनल पर भी, यहाँ भी, कि जो बॉर्डर लाइन कैंडिडेट्स हैं उनका क्या होगा, क्या वो सभी कैंडिडेट्स जो हैं वो बाहर हो जाएंगे? तो देखिए अभी जब तक कोई डिसीजन कोर्ट का नहीं आ जाता, फाइनल डिसीजन, जब तक इसके बारे में कोई भी समीक्षा करना बिल्कुल सही नहीं होगा। क्या उलटफेर होते हैं, शिक्षा मित्रों को किस तरीके से वेटेज मिलता है, एमआरसी का जो मुद्दा उठाया जा रहा है जिस पर इतनी सारी याचिकाएं दाखिल की गई हैं उसको लेकर कोर्ट का क्या डिसीजन आता है। अभी तो छुट्टियां शुरू हो गई हैं, स्पेशल बेंच में अगर इसकी सुनवाई शुरू हो जाती है, इस मुद्दे को प्रेफरेंस पे रखकर जो है इस पर जो सुनवाई प्रक्रिया है वो आगे चलाई जाती है, तो देखते हैं क्या निर्णय जो आता है। जो भी होगा वो मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोग के साथ शेयर करूंगी। और द्वितीय सूची पर कुछ लोग कह रहे हैं कि अब सेकंड मेरिट नहीं आएगी, तो मतलब इस तरीके की अफवाहें आप लोग क्यों फैला रहे हैं, मुझे ये समझ में नहीं आता क्यों नहीं आएगी। जब फर्स्ट मेरिट आएगी और उसके बाद जो लोग ज्वाइन करेंगे नहीं करेंगे, अब जैसे एलटी वाले में भी बहुत सारे अभ्यर्थी हैं वो चले जाएंगे, तो उसके बाद सेकंड मेरिट क्यों नहीं आएगी। ये भी एक बहुत पॉजिटिव साइन है कि अगर इससे पहले एलटी ग्रेड की ज्वाइनिंग हो जाती है उनहत्तर हजार से पहले, तो बहुत सारे अभ्यर्थी उसमें चले जाएंगे और वो एक अपर हायर लेवल जॉब है, उसे मतलब अच्छी बात है उसे ज्वाइन करते हैं अगर अभ्यर्थी तो, तो उस चिंता से आप लोग बिल्कुल ये मत रहिए कि हाँ भाई सेकंड सूची नहीं आएगी। हताश और निराश होने की आपकी जरूरत नहीं है। अगर आप योग्य हैं, आप तैयारी कर रहे हैं, तो डेफिनेट सी बात है कि आपका नंबर जो है वो जरूर आएगा और सरकार जो भी निर्णय लेगी वो आपके हित में लेगी। साथ ही साथ माननीय कोर्ट भी सभी पक्षों को सुनकर आपके हित में ही निर्णय लेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको को संतुष्टि मिली होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और इससे रिलेटेड जो भी नेक्स्ट अपडेट होगी वो मैं आप लोगों के साथ डेफिनेटली शेयर करूंगी। Thank you so much friend, thank you so much for my channel. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, टीचिंग कम्युनिटी का इकलौता ट्रस्टवर्दी चैनल है क्योंकि मैं डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई हूँ। Thank you so much friend, thank you so much for coming to my channel.